नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अडानी ग्रुप के एक मल्टीबैगर स्टॉक्स के बारे में, जिसका नाम है दोस्तों Adani Wilmar लिमिटेड। और Adani Wilmar लिमिटेड में आज से Upper Circuit का खेल शुरू हो चुका है और Adani Wilmar लिमिटेड में आज तकरीबन पाँच परसेंट का Upper Circuit लगता हुआ दिखाई दिया। तो क्या Adani Wilmar लिमिटेड को हमें इस समय परचेज करना चाहिए या नहीं, तो सारी चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि Adani Wilmar लिमिटेड में यदि आपने निवेश किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आठ फरवरी दो हज़ार बाईस को इसका आईपीओ आया था और दो सौ अड़सठ रुपये पच्चीस पैसे पे फर्स्ट डे लिस्ट हुआ था और तब से लेकर अब तक देखें तो एक सौ इकतीस परसेंट का रिटर्न Adani Wilmar लिमिटेड ने अपने निवेशकों को बनाकर दे दिया है। लेकिन मार्केट में जिस प्रकार से वोलेटाइल है, मार्केट में जिस प्रकार से हलचल है, तो लोग डरे हुए हैं कि यार स्टॉक मार्केट में करें तो करें क्या। देखिए, स्टॉक मार्केट में यदि आप काम करना है तो डरना बिल्कुल छोड़ दीजिए। यदि आप फंडामेंटल रिसर्च करते हैं और फंडामेंटल के बेसिस पे आप किसी स्टॉक को पिक करेंगे तो निश्चित तौर पे वह जो है एक मल्टीबैगर स्टॉक साबित होगा। तो Adani food venture Adani Wilmar limited is the best performing IPO in Asia. पूरे एशिया की बात करें तो जो गौतम अडानी की जो एक कंपनी है Adani Wilmar लिमिटेड, इसका आईपीओ सुपर हिट देखने को मिला है। और Adani Wilmar लिमिटेड लगातार जो है अपने मार्केट को जो है गेन करता हुआ नज़र आ रहा है। इसका स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क सिस्टम और पोर्टफोलियो मार्केट लीडरशिप जो है लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। Adani Wilmar लिमिटेड पर मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और आपको पता है कि Adani Wilmar लिमिटेड चाल, चावल, दाल, गेहूं, आटा, इसके अलावा तेल और सोयाबीन तेल और अन्य केमिकल्स के पदार्थ भी जो है Adani Wilmar limited manufacture and design करती है। तो Adani Wilmar लेवल केवल फूड, केवल जो है फूड की कंपनी नहीं है, इसके अलावा भी इसका बिजनेस है। अस्सी हज़ार छः सौ छिहत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैप है। एक लार्ज कैप की कंपनी है, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। स्टॉक पी चेक करेंगे तो हमेशा अडानी के जितने भी स्टॉक्स हैं उनका प्राइस टू अर्निंग रेशियो हमेशा ही जो है हाई रहता है। इसके आ, सेल्स को चेक करेंगे तो सितंबर दो हज़ार इक्कीस में तेरह हज़ार बारह करोड़ का और दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में देखें तो तेरह हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ का, वहीं मार्च दो हज़ार बाईस में देखें क्यू फोर में तो चौदह हज़ार दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का नेट सेल होता हुआ दिखाई दिया। प्रॉफिट की बात करें तो पहले एक सौ छिहत्तर करोड़, फिर दो सौ इकतालीस करोड़, लेकिन क्यू फोर में थोड़े से नंबर्स कम देखने को मिले, थोड़े से प्रॉफिट कम देखने को मिले और मात्र दो सौ तेईस करोड़ का। तो इसका मतलब ये नहीं कि स्टॉक ख़राब हो चुका है, अब इसमें आ, कोई जान बाकी नहीं। देखिए, उतार चढ़ाव होता है, मल्टी बैगर की पहचान क्या होती है? मल्टी बैगर की पहचान होती है दोस्तों कि उसकी आ, सेल्स बढ़नी चाहिए, प्रॉफिट बढ़ना चाहिए। और चार्ट की बात करें तो 600 का लेवल Adani Wilmar लिमिटेड के लिए इंपॉर्टेंट लेवल है और जब भी स्टॉक यहाँ पर आता है एक तगड़ा बाउंस बैक देखने को मिलता है। तो Adani Wilmar लिमिटेड में देखें तो ये बेस्ट टाइम है निवेश करने का और लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से यदि आप निवेश करते हैं तो आने वाले टाइम में Adani Wilmar लिमिटेड में आपको एक तगड़ा प्रॉफिट होता हुआ दिखेगा। तो जो मल्टीबैगर शेयर्स होता है दोस्तों, वो जब भी उसको खरीदेंगे ना हमेशा महंगा दिखाई देता है, तो आप देखते ही रह जाएंगे, शेयर जो है भागता ही चला जाएगा। तो अभी भी टाइम है दोस्तों Adani Wilmar लिमिटेड में निवेश करने का, लेकिन उससे पहले आप जो है खुद से एनालिसिस करना ना भूलें। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, शुभ रात्रि।